फिल्म अभिनेता रंदीप उड़्ड़ अपने एक पुराने वीडियो को लेकर मुसीबतों में घिर गए हैं। इस वीडियो की बज़े से वा पिछले दो दिन से सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं। और उनकी गिरफतारी की मारंग उठी है। ट्रेंड हो रहा है। यह वीडियो पुराना बताया जा रहा है जिसमें रंदीप उड़्ड़ बहुजन समाच पार्टी की मुख्या मायावती पर अशलील जोक मारते हैं। वीडियो में दिख रहा है कि रंदीप स्टेच पर बैठे हैं और वहां मौझूद दर्शिक और महमानों से कहते हैं कि वहां एक डर्टी जोक सुनाना चाहते हैं। इसके बाद रंदीप कहते हैं मिसमाच बती दो बच्चों के साथ गली में जा रही थी। वहां खड़े एक वेक्टी ने उनसे पूछा किया ये दोनों बच्चे जुड़वा हैं। इसके जवाब में उन्होंने का नहीं ये है चार साल का है और आठ साल का। इसके बाद उन्होंने कुछ ऐसा कह दिया जिसकी वज़े सिवा सोशल मीडिया पर ट्रोल हो सके। इस वीडियो के वारल होने के बाद तमाम लोग उन्हें गिरफतार करने की मांग कर रहे हैं। और कुछ लोग उनसे माफी मांगने की मांग कर रहे हैं।